तो है तो बजट सत्र पर चर्चा कांवड़ हिंदू संविधान की ओर ज्यादा जाती दिखाई दे रही है। केसी त्यागी,
नहीं, ये इत्फाक है कि बजट सत्र तो पहले आ चुका होता अगर चुनाव पहले हो गए होते, लेकिन ये सवाल हैं इस समय संसद के भी सामने और हमारे आपके भी सामने। और जो ये नया नेम प्लेट लगाने वाला है, मैं उसी क्षेत्र का रहने वाला हूँ और मैं वहाँ से सांसद रहा हूँ और हरिद्वार से लेकर के गाजियाबाद के बीच में मेरा कार्य क्षेत्र चौधरी चरण सिंह जी के साथ में लोकदल में था, उसमें मैं रहा हूँ और मैंने दर्जनों कैंप लगवाए हैं, संचालित किए हैं, जहाँ हमारे कार सेवकों की सेवा भी होती है और उनका ध्यान भी रखा जाता है। एक तो संदीप जी, ये जो कांवड़ लेकर के चल रहे हैं वो धार्मिक तौर पर बड़े प्रतिबद्ध लोग हैं, क्योंकि इतना लंबा सफ़र पैदल पार करना और कंधे पे पवित्र गंगा जल रखना ये कोई मामूली काम नहीं है। पंद्रह बीस किलोमीटर के बाद उनके पैरों में छाले पड़ते हैं। तो हम वहाँ पर इस तरह की व्यवस्था करते हैं रास्ते में, और कभी ऐसा नहीं हुआ। और जो इलाका वहाँ से चलता है, चाहे पुरकाजी हो, चाहे मंगलोर हो, बरला, फलोदा, छपार, अब तो बाहर का रास्ता बन गया। पहले मुजफ्फरनगर शहर के बीच में, फिर दोराले के बीच में, फिर मेरठ शहर के बीच में, मोदीनगर शहर के बीच में, मुरादनगर कस्बे के बीच में ये यात्रा जाती थी।
हाँ,
कभी किसी ने एक पत्थर भी फेंकने का काम नहीं किया। और ये हमारी सदियों की विरासत भी है। एक तो मैं थोड़ा सा और इसमें टाइम लेना चाहता हूँ। वहाँ जो कन्वर्टेड मुस्लिम्स हैं, प्रोमिनेंटली उन्हीं किसान जातियों के हैं जो वहाँ पर खेती के काम में हैं, चाहे जाट हैं, त्यागी हैं, गुजर हैं, राजपूत हैं। वो अपने नाम के साथ भी वही जातियाँ लगाते हैं जो हिंदुओं की हैं, इसलिए भाईचारा वहाँ पर रहता है। अब जो नया कानून आया है उसको लेकर के कई तरह की भ्रांतियाँ पैदा हो गई। एक तो हिंदू और मुसलमान सब अपने अपने नाम लिखें, तो जब मुसलमानों की जो धर्मशाला होगी या भोजशाला होगी, उसमें जाहिर है कि हिंदू उतना तबीयत के साथ खाना पसंद नहीं करेंगे जितना हिंदू के यहाँ करेंगे, जिस तरह का वातावरण आज वहाँ पे उपस्थित है। ये भी मैं ऑन रिकॉर्ड कहना चाहता हूँ कि अब से पहले वहाँ पर मुसलमानों के उतने ही शिविर लगते थे जितने हिंदुओं के थे, और वैसे ही सेवा होती थी जैसे पहले होती थी।
तो ये नौबत क्यों आई?
अब वहाँ पे प्रतिस्पर्धाएं भी चलती हैं कई तरह की।
एक मिनट केसी त्यागी साहब, सबका साथ सबका विकास सबका विश्वास नारा बुलंद करती है सरकार, प्रधानमंत्री ये नारा गढ़ते हैं और अविश्वास हो जाता है एक समुदाय के खिलाफ।
कल एक
ये अब क्यों?
नहीं मैं नहीं मैं इस पर भी अपना कष्ट जाहिर करना चाहता हूँ कि हमारे गठबंधन के नेता नरेंद्र मोदी जी ने सबका साथ, सबका विकास और सबका विश्वास, तो इसमें से हल्का सा विश्वास और विकास पे हल्की सी चोट आई है जो पीड़ाजनक है। अगर मुस्लिमों का इस आधार पर आर्थिक बहिष्कार होता है तो ये उनका विकास टूटता है, और अगर डिवीज़न कम्युनल लाइन पे होता है तो उनका विश्वास कमज़ोर होता है। इसलिए जो एनडीए के मानने वाले लोग हैं, जो मोदी को अपना एनडीए का बड़ा नेता मानते हैं, और हम nitish kumar को भी मानते हैं, बिहार का मैं जिक्र कर रहा हूँ, सुल्तानगंज से लेकर के देवघर तक 105 किलोमीटर का रास्ता है, कभी 40-45 सालों में इस तरह का कोई प्रतिबंध नहीं लगा। भागलपुर जैसे शहर पड़ते हैं जहाँ 45% मुस्लिम आबादी है, पुरकाजी में 80% आबादी है, और आज आप अपने सम
आपने अपना ऐतराज दर्ज कराया बीजेपी के खेमे से? नहीं नहीं, केसी त्यागी साहब, उनकी तरफ से कोई आपको रीच आउट किया गया है? आपके जो अंदेशे हैं या जो ऐतराज हैं उनको एड्रेस करने की कोशिश की गई है? सवाल मैं ये इसलिए पूछ रहा हूं कि योगी आदित्यनाथ, पहले तो ऐसे लगा मुजफ्फरनगर, शामली और मेरठ, इन तीन जिलों तक ये फैसला लागू होगा, अब पूरे उत्तर प्रदेश ही नहीं उत्तराखंड में भी लागू हो गया। पुष्कर सिंह धामी इसका समर्थन कर रहे हैं, नायब सिंह सैनी इसका समर्थन कर रहे हैं, मोहन यादव इसका समर्थन कर रहे हैं, हिमंता बिस्वा शर्मा, यानी कि पूरी बीजेपी अब इसका समर्थन करती दिख रही है।
लेकिन इसका समर्थन कभी अब से पहले की जो सरकार थी बीजेपी की उसने नहीं किया। पिछले 10 सालों में हरियाणा की सरकार ने कभी नहीं किया, भजन लाल ने नहीं किया, हुड्डा ने नहीं किया, देवीलाल जी ने नहीं किया, ओम प्रकाश चौटाला ने नहीं किया। राजस्थान में वसुंधरा राजे की सरकार ने कभी नहीं किया, गहलोत की सरकार ने नहीं किया, भैरव सिंह शेखावत की सरकार ने कभी नहीं किया, उत्तर प्रदेश में राजनाथ सिंह की सरकार ने नहीं किया, कल्याण सिंह की सरकार ने नहीं किया।
तो अब आप क्या करेंगे?
हम अपना विरोध दर्ज लोकतंत्र में, संदीप जी आप उसके प्रहरी हैं संविधान के, लोकतंत्र में सम, अपनी बात कही जाती है। हमने इन सवालों पर अपनी चिंताएं भी और अपना मतभेद भी सरकार के सामने रख दिया। एक दूसरा, हम इस तरह का नहीं मानते हैं जो भारतीय जनता पार्टी की उत्तर प्रदेश की सरकार ने किया, और मेरा नहीं है। वहाँ सबसे बड़ी जो दल है या जो सबसे बड़ी रीच है वो चौधरी चरण सिंह की जो वर्तमान पार्टी है लोकदल, उसकी है, जिसके नेता जयंत चौधरी हैं, जो केंद्र सरकार में है।
वो तो कह रहे हैं कुर्ते पर मैं लिखता फिरूं क्या?
सबसे ज़्यादा प्रबल विरोध उनका भी आया।
और अगर अगर दुकानदारों की पहचान जाहिर होनी चाहिए, फिर तो पलट कर कोई ये भी मांग कर सकता है कि ये श्रद्धालु हैं और आप आस्था, इससे बड़ी आस्था क्या हो सकती है?
रामबिला,
आप पानी जमीन पर रख भी नहीं सकते, गंगा जल जब आप लेकर चलते हैं पर इसमें कुछ शरारती तत्व भी आ सकते हैं, ये अंदेशा तो हम रोक नहीं सकते। तो क्या कावड़ियों की भी पहचान ज़ाहिर होनी चाहिए?
आ सकते आ सकते आ सकते हैं।
उनकी भी पहचान ज़ाहिर हो फिर तो।
नहीं, ये तो बहुत सारे सब उसमें तो संदीप जी बहुत सारे सवाल पैदा होंगे।
फिर यह सिलसिला कहाँ रुकेगा?
ये बहुत सारे सवाल ये भी पैदा होंगे, फिर जात भी लिखी जाएगी।
हम्म
कोई लिखेगा कालू राम वाल्मीकि, क्या उसके खाने, क्या उसकी दुकान पे कोई खाना खाएगा?
हम्म
कोई लिखेगा नत्थू जाटव, तो क्या उसके यहाँ कोई खाना खाने जाएगा?
हम्म।
तो ये एक नया बेवजह सबका साथ, सबका विश्वास और सबका विकास पर एक चोट हुई है। और मैं एनडीए के बहुत मजबूत घटक का मजबूत पदाधिकारी होने के नाते अपना प्रोटेस्ट दर्ज कराता हूँ।
तो प्रोटेस्ट ही दर्ज कराते रहेंगे, जैसे विशेष राज्य के दर्जे को लेकर भी आप ही के सहयोगी, आपके कार्यकारी अध्यक्ष, वो भी इस सर्वदलीय बैठक में ये कहते कि भाई विशेष राज्य का दर्जा दो, नहीं दे पाते, कोई टेक्निकल ग्लिच है तो हमें विशेष फंड्स दे दो।
ये प्रधानमंत्री के घोषित जो वक्तव्य हैं उससे
मतलब सत्ता सुख भोगने के लिए आप थोड़ा कॉम्प्रोमाइज करने को तैयार हैं।
ये मांग भी नहीं, मैं आपके शब्द पे मुझे ऐतराज़ है, ये सत्ता सुख के नाम पर जो सवाल हमसे किया गया है मुझे उस पर ऐतराज़ है, वो भोगने वाले और लोग हैं।
हम्म हम्म।
हमने कभी कोई सत्ता सुख नहीं भोगा। हम लोहिया, चरण सिंह, कर्पूरी ठाकुर, nitish kumar उस परंपरा के लोग हैं। राज्य जब हमारे हिस्से में आता है तो हमारे लिए सेवा के लिए आता है, सत्ता भोगने के लिए नहीं आता। एक दूसरा, विशेष राज्य का दर्जा ये कोई जेडीयू की मांग नहीं है, संपूर्ण बिहार की मांग है। आरजेडी, कांग्रेस, सीपीआई, सीपीएम, बीजेपी और हम <clears throat> सब प्रस्ताव पास कर चुके हैं। चौदहवां जो वित्त आयोग था उसने टर्म्स ऑफ रेफरेंस में कह दिया कि ये नहीं हो सकता।
वो नहीं मिलता विशेष राज्य का दर्जा तो क्या करेंगे केसी त्यागी साहब?
आप इसका नाम विशेष राज्य का दर्जा ना दे करके उतनी ही सहायता उतनी ही मिलेगा। होपफुल है हम, हम सरकार के हिस्सेदार हैं।
होपफुल हैं।
ऐसा कैसे? हाँ, होपफुल है सौ प्रतिशत।
चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया, आपने कीमती वक्त निकाला, आपकी और बहुत सारी एंगेजमेंट्स थी, मेरे आग्रह पर आपने ये वक्त निकाला।
जो जो हमने प्रस्ताव रखे हैं।
आप होपफुल हैं विशेष राज्य के दर्जे को लेकर।
ABP News आपको रखे आगे।